बहुत सारे किसान भाई लहसुन की आखिरी सिंचाई को लेके बहुत ही कंफ्यूज रहते हैं, क्योंकि लहसुन की आखिरी सिंचाई लहसुन के लिए बहुत ही मायने रखती है। क्योंकि जब भी लहसुन की अगर आखिरी सिंचाई आप समय पर नहीं कर पाते हैं तो लहसुन में समस्या देखने को मिल जाती है, उसमें आपको भारी नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो किसान भाइयों, लहसुन की आखिरी सिंचाई आपको कब करना चाहिए, इस वीडियो में हम इसकी जानकारी देंगे और साथ ही यह भी बताएंगे आपको कि इसमें आपको आखिरी समय में कौन से फर्टिलाइज़र यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और आप आखिरी समय में क्या काम करें जिससे आपकी लहसुन में नुकसान ना हो पाए। तो किसान भाइयों, वीडियो को अंत तक देखिए, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। किसान भाइयों, जो लहसुन की फसल रहती है उसमें आपको आखिरी सिंचाई करते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि सबसे पहले तो आपको उसमें कोई सा भी फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करना चाहिए। और अगर आप फर्टिलाइज़र यूज़ करते ही चाहते हो तो आप सिर्फ उसमें जो माइक्रो न्यूट्रिशन फर्टिलाइज़र रहते हैं उनके अलावा दूसरे फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करना चाहिए। और साथ ही आपको कैल्शियम नाइट्रेट भी आखिरी सिंचाई में आपको नहीं देना चाहिए, क्योंकि उससे जो कंद रहते हैं उसके आ, मतलब गीले पड़ने की समस्या आ सकती है यदि आपने कैल्शियम नाइट्रेट आखिरी सिंचाई में उपयोग करते हो तो। तो और किसान भाइयों, यदि आप आखिरी सिंचाई में यह काम कर सकते कर सकते हैं कि आप स्प्रे में उसमें आप जो एन पी के जीरो बावन चौंतीस या एन पी के जीरो जीरो पचास रहता है उसको आप स्प्रे में दे सकते हैं और फिर लहसुन में आखिरी सिंचाई कर सकते हैं यदि आपने पहले यह नहीं दिया है तो। तो इसके अलावा किसान भाइयों, यदि आप आपको आखिरी सिंचाई करते समय एक और ध्यान रखना चाहिए कि यदि उसमें जो काली मस्सी या थ्रिप्स की समस्या आ रही है तो उसके लिए भी आप उसमें स्प्रे कर दीजिए और उसके बाद सिंचाई कर दीजिए, जिससे क्या है किसान भाइयों की जो थ्रिप्स रहती है वो आखिरी समय में भी यदि पत्तों का रस चूसती है तो भी उसमें लहसुन की जो कंद होते हैं उसमें बनने में काफ़ी इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि वो क्लोरोफिल को चुनती है और आखिरी समय में भी लहसुन अपना भोजन सही से नहीं बना पाती है, जिसकी वजह से वो कमज़ोर तैयार होती हैं। तो इसके लिए किसान भाइयों, आपको अगर आखिरी समय में भी थ्रिप्स है उसमें तो आप उसमें स्प्रे ज़रूर करें और काली मस्सी है तो उसके लिए भी आप उसमें स्प्रे करें। किसान भाइयों, अब यह तो हमने बात कर ली कुछ फर्टिलाइज़र और जो केमिकल्स यूज़ करने की। इसके अलावा हम बात करते हैं कि आपको आखिरी सिंचाई किस समय में करनी चाहिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो देसी लहसुन रहती है उसमें आपको आखिरी सिंचाई कब करना चाहिए। तो किसान भाइयों, जो देसी लहसुन रहती है उसमें आपको आखिरी सिंचाई करते समय आपको पहले देख लेना चाहिए कि जो लहसुन है उसमें जो लहसुन का जो last stage का जो पत्ता रहता है, यानी कि यह जो पत्ता है, अब इसके आसपास कोई भी पत्ता नहीं है, जो इसके चिपक के कोई भी पत्ता नहीं है, यानी ये किसी भी पत्ते के चिपक के नहीं निकला हुआ है, ये अलग शेप निकला हुआ है। इस प्रकार से जो आखिरी पत्ता रहता है, यानी जो डोडी वाला पत्ता रहता है जिसकी डोडी आती है ऊपर आके, उस पत्ते को आप देख लीजिए कि यदि आपकी फसल में वो पत्ते आने लग गए हैं तो उस समय आप उसमें आखिरी सिंचाई कर दीजिए। और जब आपकी फसल में यदि जो देसी लहसुन रहती है उसमें यदि आपके 10 से 20% डोडियाँ भी दिखने लग जाए, यानी कि 10 से 15-20% आपको अगर डोडियाँ दिख रही हैं और आपने पहले सिंचाई नहीं की है तो भी आप उसमें सिंचाई कर सकते हैं। जैसे कि जो डोडी वाला पत्ता रहता है ये इस प्रकार से जो डोडियाँ हैं वो भी अगर आपको 10 से 15 परसेंट आपकी फसल में दिख रही है देसी फसल लहसुन में, तो आप उसमें सिंचाई कर सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, यदि ऊँटी की फसल लगा रखी है आपने, तो ऊँटी की फसल में आपको जो डोडियाँ रहती हैं उसको निकलने के बाद आपको सिंचाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसमें क्या है कि जो दांतरी रहती है, दांतरी बनने की समस्या ज़्यादा दिखने को मिलती है और लहसुन का पर्दा भी ख़राब हो जाता है, क्योंकि वो बहुत जल्दी तैयार हो जाती हैं। क्योंकि वो जो देसी लहसुन रहती है उससे कम समय में तैयार होने वाली लहसुन रहती है, तो उसमें जो डोडियाँ हैं अगर उसमें बीस से तीस परसेंट आपको डोडियाँ दिखने लग जाए तो उसके बाद आपको आखिरी सिंचाई नहीं करना चाहिए। उसमें आप जो last stage का जो पत्ता रहता है वो देख लीजिए कि हाँ last stage का जो पत्ता है वो आ गया है, डोडी वाला पत्ता, तो उसके बाद आप उसमें आखिरी सिंचाई कर दीजिए और फिर उसको आप छोड़ दीजिए। लेकिन यदि देसी लहसुन है उसमें आपको दस परसेंट, दस से पंद्रह परसेंट यदि डोडियाँ भी दिख रही हैं तो भी आप उसमें आखिरी सिंचाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन देसी लहसुन में आपको यदि डोडियाँ दिखने लग जाए फसल में, यानी दस परसेंट दिखे तो आप कर सकते हैं, लेकिन यदि दस परसेंट से ज़्यादा उसमें डोडियाँ दिखने लग जाए कि हाँ बीस तीस परसेंट तक उसमें डोडियाँ दिखने लग गई हैं, तो उस समय आप ध्यान रखें कि उसमें बिल्कुल भी आप आखिरी सिंचाई ना करें। और आप उसके अलावा आप जो कंद, लहसुन का कंद रहता है उसको उखाड़ कर भी चेक कर सकते हैं। लहसुन का जब आप कंद उखाड़ के देखते हैं तो उसमें जो कलियाँ रहती हैं अगर वो छंटने लग जाती हैं तो आप लहसुन की फसल में आखिरी सिंचाई कर रोक दीजिए। यदि आप लहसुन की कलियाँ छींटने लग गई हैं और ऊपर डोरी वाले पत्ते भी आ गए हैं तो आप आखिरी सिंचाई मत करिए, फिर उससे क्या है कि वो दांतरी आने की समस्या हो सकती है। और जो देसी लहसुन रहती हैं उसमें अगर आपकी कलियाँ छंटने लग गई हैं, बिल्कुल अलग क्लियर नहीं छंटी और छंटने लग गई हैं, तो उस समय आप ऊपर का जो आखिरी पत्ता रहता है उसको देख लीजिए कि यदि फसल में आपके मतलब 10 से 20 परसेंट डोडियाँ निकली हुई हैं और तो आखिरी आप सिंचाई कर सकते हैं। और लेकिन यदि ज़्यादा ही डोडियाँ निकल जाए, यानी कि यदि 30-40 परसेंट या आधी फसल में आपकी डोडियाँ निकल गई है, तो उसके बाद आप आखिरी सिंचाई मत करिए, क्योंकि उसके अलावा उसके बाद देसी लहसुन में वैसे कोई नुकसान नहीं रहता है ज़्यादा, लेकिन फिर भी उसका जो पर्दा रहता है और जो चमक रहती है वो आखिरी सिंचाई से चली जाती है। अगर आपने आखिरी सिंचाई समय पर नहीं करते हैं तो उसकी जो चमक और पर्दा रहता है वो ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से लहसुन कम भाव में बिकती है और आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए आप आखिरी सिंचाई बहुत ही समय पे करें और ख़ास करके तो आप ऊँटी लहसुन का बहुत ही ध्यान रखें, क्योंकि उसमें बहुत ही समस्या रहती है आखिरी सिंचाई को लेके। तो किसान भाइयों, ऊँटी लहसुन में आप आखिरी सिंचाई हमने बताया आपको कि आप जो डोडी वाला पत्ता है यदि वो पाँच दस परसेंट निकला हुआ है तो आप कर सकते हैं, लेकिन यदि वो दस परसेंट से बहुत ज़्यादा निकल गया है, यानी बीस परसेंट भी अगर पत्ते निकल डोडी निकलने लग गई हैं तो आप उसमें आखिरी सिंचाई मत करिए। बस आप last stage का जो पत्ता रहता है कि हाँ कम डोडियाँ निकली हुई है, दस एक परसेंट डोडियाँ निकली हुई है और last stage का पत्ता निकला हुआ है सभी आपके पौधों में, तो आप उस समय आखिरी सिंचाई कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, यह थी हमने जो लहसुन की फसल रहती है उसमें आखिरी सिंचाई की जानकारी।
क्योंकि इसमें बहुत सारे किसान भाई कन्फ्यूज़न रहते हैं, उनको डर रहता है कि यदि हमने आखिरी सिंचाई समय पे नहीं की तो उसमें हमें नुकसान उठाना पड़ सकता है। और ये वास्तव में सच है कि आखिरी सिंचाई फसल के लिए बहुत ही मायने रखती है। तो किसान भाइयों, आप हम एक बार और बता देते हैं कि जो देसी लहसुन रहती है उसमें यदि बीस एक परसेंट डोडियाँ भी निकली हुई हैं तो भी आप उसमें आखिरी सिंचाई कर सकते हैं और last stage का पत्ता देखकर आप आखिरी सिंचाई कर सकते हैं। लेकिन यदि ऊँटी लहसुन लगा रखी है आपने तो ऊँटी लहसुन में आपको यदि 10-15 परसेंट डोडियाँ हैं तो ही आप सिंचाई कर सकते हैं। यदि आप उसमें 20 से परसेंट तक डोडियाँ निकलने लग गई हैं, यानी ज़्यादा डोडियाँ निकलने लगी है 20-30 परसेंट, तो आप उसमें सिंचाई बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि उससे आपकी जो दांतरी होने की समस्या आ जाती है और पर्दे उसके ख़राब हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपको भाव में काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसलिए किसान भाइयों, आप ऊँटी लहसुन का खास करके ध्यान रखें। और यदि आपने देसी लहसुन लगा रखी है तो देसी लहसुन में आप आखिरी सिंचाई भी, हाँ बीस तीस परसेंट भी अगर डोडियाँ निकलती है तो उस समय आप कर सकते हैं, बीस पच्चीस परसेंट की डोडियाँ तक भी। लेकिन आप खास बात का ये ध्यान रखें कि बस हाँ यार आपको दस पंद्रह परसेंट डोडियाँ दिखने लग गई हो लहसुन में तो आप उसमें आखिरी सिंचाई कर दीजिए देसी लहसुन में भी। और ऊँटी लहसुन में तो आप Last stage का ये जो पत्ता रहता है बस उसको देख लीजिए कि हाँ ये पत्ते सब लहसुन में आपके निकलने लग गए हैं, उसके बाद आप अच्छी आखिरी सिंचाई कर दीजिए। और सिंचाई करने के बाद में आप देख लीजिए कि आपकी लहसुन की फसल पक के तैयार हो जाती है। यानी कि जब जब भी लहसुन की फसल पक के तैयार होती है तो उसके लिए भी हम वीडियो बनाएंगे कि आप किस समय उसको ज़मीन से निकालें ताकि उस वो निकलने में भी आसानी हो और वो अच्छी टूटे भी नहीं और उसका जो साइज़ है वो भी अच्छा रहे और पर्दा भी काफ़ी अच्छा रहे। तो किसान भाइयों, नेक्स्ट वीडियो के लिए आप हम बहुत ही जल्द इंतज़ाम करेंगे, तो उसके लिए आप चैनल पे यदि नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और किसान भाइयों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और भी किसान भाइयों को जानकारी पहुँचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। मिलते हैं इसी रोचक जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।